अस्सलाम अलेकुम, नमस्कार, मैं सादिक केरला से, हम लोग समझते थे कि बाई हो और बेन सिर्फ हमारे गर में होता है, लेकिन हमें इंडियन स्कूल से, इंडियन ने सिखा है कि इंडिया इस माई कंड्री और इंडियन सार माई ब्रदर्स अंसिस्टर्स, मैं इसलिए बोल रहा था कि इस इंडिया सिर्फ बातों में है, लेकिन प्रवर्ति में नहीं है, कश्मीर में जो आठ साल की बच्ची की साथ बलतकार हुआ है, इन आरोपियों को इनको बचाने के लिए इंडियन के गौवर्मन भी है, सब कुछ है, हम लोग बोलते हैं, इंडिया एक, इंड इंडिया आएगा, ओ एही है क्या इंडिया अच्छे दिन आने वाला है, इही है क्या अच्छा दिन, अभी तक हम से कोई पूछे कि आप कौन से देश्च है, तो हम सर उटा की बोलते थे कि इंडिया के है, लेकिन अब बोलने में शरम आ रहा है, क्योंकि यहां पे दो-दो कानून चला रहा है, कश्मीर में जो बच्ची के साथ, आग साल की बच्ची के साथ बलत कर जो हुआ है, उन आरोपियों को इंडियन गवर्मेंट के सामने लेकिया आया, शुद पानी जैसा पॉब्लिक के सामने लेकिया आया, फिर भी इन आरोपियों को सजा नहीं मिल रही कि इसको बचाने के लिए इसको संञरुश करने के लिए गॉर्मेंट भी है उसके पिजे हcü फीनलग alm अब मुझे इंडियन कवर्मेंट से एक कहना है इन आरोपियों को कम से कम फासी का सजा दे दे अगर उन आरोपियों को फासी का सजा मिल गया तो ए मोदी जी सरकार की बात पे दम है शायद हमें अच्छा दिन देख पाए